नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और ये जो क्वेश्चंस होने वाले हैं ये आपके civics के होंगे, जो कि क्लास एट्थ का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है Understanding Secularism. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन को बिना टाइम वेस्ट किए देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया what happened in Germany during Hitler's rule. तो जब हिटलर रूल कर रहा था तो जर्मनी में उसके रूल के दौरान क्या हुआ है इनमें से ये आपको यहाँ पर बताना है। तो बॉम्बिंग ऑफ नागासाकी, तो क्या बॉम्बिंग ऑफ नागासाकी जो हुई थी वो जर्मनी में हुई थी? नहीं, ये जापान में हुई थी। तो ये जो ऑप्शन है गलत हो जाएगा, पहला ऑप्शन बिल्कुल गलत है। End of world war two, तो वर्ल्ड वॉर टू जो एंड हुआ है वो भी हिटलर के रूल में नहीं हुआ है। हालांकि हिटलर ही था उसमें, लेकिन इसको हम लोग ये नहीं कह सकते हैं कि जर्मनी में हुआ है ये। ठीक है, तो ये भी गलत हो जाएगा। एक्सासिनेशन ऑफ महात्मा गांधी ये तो इंडिया में हुआ है, तीस जनवरी को हुआ था। किलिंग ऑफ ज्यूज, ज्यूज की हत्या करी गई थी, ये बात बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू में देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में कहा गया what can we not do in government schools. तो भारत की बात करी जा रही है, भारत में जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनमें हम क्या नहीं कर सकते। तो पहला सिंग नेशनल सॉन्ग, तो उस नेशनल सॉन्ग तो गा सकते हैं, जो हमारा क्या है, अगर हमारा नेशनल सॉन्ग पूछा जाए तो यह है वंदे मातरम। ठीक है, और नेशनल एंथम क्या है, ठीक है, मातरम। नेशनल अगर एंथम पूछा जाए तो ये जनगणमन है। नेशनल फेस्टिवल्स को भी मना सकते हैं, जैसे छब्बीस जनवरी रिपब्लिक डे हो गया, पंद्रह अगस्त इंडिपेंडेंस डे हो गया, दो अक्टूबर गांधी जयंती हो गया, नेशनल फेस्टिवल्स हैं, इनको मनाया जा सकता है। लेकिन जो रिलीजियस फेस्टिवल्स हैं जैसे होली, दिवाली, दशहरा, ये चीज़ गवर्नमेंट स्कूल में सेलिब्रेट नहीं करी जाती है। इसलिए नहीं करी जाती क्योंकि किसी भी धर्म को प्रमोट नहीं किया जा सकता है गवर्नमेंट के स्कूलों में। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा गया majority of population of Israel is. तो इसराइल अगर देखा जाए, इसराइल की कैपिटल याद रखिएगा जेरूसलम है। क्या है? जेरूसलम है। ठीक है, अब इसकी कैपिटल पूछी, इसका पूछा गया है कि इसकी जो पॉपुलेशन है वो मेनली क्या है। ठीक है, पॉपुलेशन मेनली किस आ, मतलब क्या चीज़ है पॉपुलेशन में, तो पॉपुलेशन क्या क्रिश्चियनिटी की है तो गलत है, ज्यूइश है। कैसी है? ज्यूइश पॉपुलेशन है, याद रखिएगा। तो उसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो इसराइल की जो पॉपुलेशन है वो मेनली क्या है, ज्यूज है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, फोर्थ क्वेश्चन में कहा गया Indian constitution does not contain. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या नहीं है, तो इक्वालिटी का राइट है, बिल्कुल ठीक है, फंडामेंटल राइट भी है, फंडामेंटल राइट में ही इक्वालिटी का राइट है, याद रखिएगा, right to equality fundamental right में ही हम लोग को मिला है। रिजर्वेशन की बात भी करी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में, जैसे एससी हो गए, एसटी हो गए, ओबीसी हो गए, इनको रिजर्वेशन दिया जाता है, लेकिन डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन को एंड करना है। ठीक है, एंडिंग ऑफ अनटचेबिलिटी, डिस्क्रिमिनेशन, ये सारी चीज़ें नहीं है, मतलब इनको खत्म करने की बात इसमें करी गई है। ठीक है, तो डज नॉट कंटेन डिस्क्रिमिनेशन, तो डिस्क्रिमिनेशन की बात नहीं करी गई यहाँ पर, डिस्क्रिमिनेशन को खत्म करने की बात करी गई है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। फिफ्थ में कहा गया Secularism का मतलब क्या होता है, Secularism मीन्स, तो देखिए जो स्टेट है, स्टेट मतलब जो सरकार है, ठीक है, जब वो किसी रिलीजन को प्रमोट नहीं करती है, या ये कह सकते हैं कि उसको जब हम लोग सेपरेट कर देते हैं किसी रिलीजन से, तो उसको कहा जाता है Secularism. ठीक है, तो separation of religion from state. अब स्टेट में जरूरी नहीं कि स्टेट की गवर्नमेंट हो, या सेंट्रल गवर्नमेंट भी हो सकती है, कोई भी सरकारी दफ्तर हो सकता है, कोई भी सरकारी कंपनी हो सकती है, ये सारी चीज़ें स्टेट में आती हैं। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया which of the following is correct with reference to Saudi Arabia. अब सऊदी अरेबिया से रिलेटेड आपको बताना है यहाँ पर कौन सी बात सही है। तो क्या ये सेकुलर कंट्री है? नहीं, सेकुलर नहीं है, ये इस्लामिक कंट्री है, ठीक है। इस्लामिक कंट्री है मतलब एक ही धर्म को ही मेनली मतलब ये कह सकते हैं कि प्रमोट करेगी, दूसरे किसी भी धर्म के बारे में ये कुछ प्रमोशन नहीं करेगी, ठीक है। तो इस सेकुलर नहीं है, नॉन सेकुलर कंट्री है, जैसे इंडिया सेकुलर है। All religions are treated equally, ये भी बिल्कुल गलत है, केवल इस्लाम को सही ट्रीट किया जाएगा, बाकी जो भी रिलीजन है वो अपना जाके जो भी करना हो करें, बाहर खुले में कोई भी चीज़ नहीं कर सकते, मतलब कोई भी पूजा पाठ करनी है तो खुले में नहीं कर सकते हैं, इन्हें कि सड़क पे बैठ के पूजा पाठ कर रहे हैं। जैसे आप भारत में देखते होंगे तो भारत में सड़कों पे मंदिर बना दिए जाते हैं, मस्जिद बना दिए जाते हैं, गुरुद्वारे बना दिए जाते हैं, लेकिन ये चीज़ सऊदी अरब में नहीं कर सकते। हाँ, जो इस्लाम है वो तो कर सकता है, लेकिन उसके अलावा कोई भी रिलीजन ये चीज़ नहीं कर सकता है, ठीक है। तो पूजा पाठ करनी है अपने घर के अंदर करिए। नेक्स्ट में देखिए कहा गया non Muslims are free to practice their religion the way they want. तो इसमें कहा गया है कि जो नॉन मुस्लिम्स हैं कि जिस भी तरह से वो चाहें वो अपने रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल ही गलत है, ठीक है। जिस भी तरीके से प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, बंद कमरे के अंदर अगर प्रैक्टिस करना चाहें तो कर भी सकते हैं अगर वो हैं नॉन मुस्लिम्स, लेकिन बाकी और भी तरीके उसके नहीं हैं, ठीक है, इंडिया की तरह नहीं है। मतलब non Muslims can not gather in public spaces for prayer, तो पब्लिक स्पेस में नॉन मुस्लिम्स गैदर नहीं कर सकते, ये बात बिल्कुल सही कही गई है, ठीक है। यही पूछा गया था करेक्ट कौन सा है, तो तीनों गलत थे, केवल डी ऑप्शन इसमें करेक्ट है। सेवेंथ में आते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन में कहा गया the government does not force Sikh to wear helmet. अब देखिए जो सिख होते हैं आपको पता होगा वो सर पे टर्बन लगाते हैं, पगड़ी लगाते हैं, ठीक है, इसलिए उनको मतलब ये एक छूट मिली हुई है कि वो हेलमेट ना भी पहने तो भी ठीक है जब वो टू व्हीलर्स को ड्राइव कर रहे हों। ऐसा क्यों है? तो अभी हमने आपको बताया इसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये क्या पहनते हैं, पगड़ी पहनते हैं। तो सिख वियर टर्बन पगड़ी which is important part of their religion, तो इनके रिलीजन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसीलिए इसको मना किया जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ में कहा गया untouchability is an ancient practice of. अब अनटचेबिलिटी किस रिलीजन में होती थी तो सबको पता होगा, हिंदूज में होती है, ठीक है, होती थी, अब नहीं है, ठीक है, तो इसमें ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में कहा गया स्टेट एफर्ट्स। अब देखिए स्टेट के जो एफर्ट्स होते हैं to influence a particular matter, to influence a particular matter in accordance with principles of constitution, मतलब किसी भी मैटर को क्या करना, इन्फ्लुएंस करना कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, मतलब किसी भी मैटर को डील करना कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, इसको क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं इंटरवीन। तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा, ठीक है। कोअर्शन का मतलब होता है किसी चीज़ को फोर्सफुली कराना, जैसे कोई काम नहीं करना चाह रहा है तो फोर्सफुली उस पर्सन से वो काम करवाना, इसको कहते हैं कोअर्शन। और Secularism बताया था कि स्टेट को रिलीजन से अलग करना है, रिलीजन को स्टेट से अलग करना।
नेक्स्ट में कहा गया है the most important aspect of secularism is its separation of religion from dash. तो स्टेट पावर जो है या स्टेट जो है, अब स्टेट में सेंटर भी आ जाएगी, यूनियन भी आ जाएगी, बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो मेनली हम लोग यहाँ पे जो टर्म यूज़ करेंगे वो स्टेट कहेंगे, स्टेट पावर कहें या स्टेट कहें कि रिलीजन को किससे सेपरेट, अ, सेपरेट करके रखना, स्टेट से सेपरेट करके रखना। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में कहा गया the forces, the force used by legal authority. अब देखिए कोई भी लीगल अथॉरिटी है, जब वो कोई फोर्स यूज़ करती है तो उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में कहा गया which one is a correct statement related to non Muslims in Saudi Arab. अब सऊदी अरब में क्या चीज़ इसमें करेक्ट पूछी गई है, तो non Muslims can gather in public place तो बताया था, ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। सेकंड देखिए, सेकंड में क्या कहा गया, सेकंड कह रहा है they can not build a temple और अ चर्च, ये बिल्कुल ठीक है, ये चर्च और टेम्पल नहीं बनवा सकते हैं। They can live in their own way, ये भी गलत है, ठीक है। तो इसमें सही क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये जो हमने बताया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। बाकी सारे ऑप्शन इसमें गलत हैं। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। थर्टीन में कहा गया most important aspect of secularism is. अब सेक्युलरिज्म का मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या है कि स्टेट को किससे अलग रखना, रिलीजन को स्टेट से अलग करके रखना, तो इसमें ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट में आते हैं फोर्टीन क्वेश्चन कह रहा है what children can not do in government school. तो अभी हमने देखा था क्या नहीं कर सकते हैं, तो रिलीजियस फेस्टिवल कोई बना नहीं सकते हैं। तो रिलीजियस फेस्टिवल ये बना नहीं सकते क्योंकि किसी भी ये नहीं कह सकते कि किसी भी रिलीजन का प्रमोशन किया जा रहा है, तो वो सारी चीज़ें गवर्नमेंट के स्कूल में नहीं करी जा सकती। मेनली यहाँ पर किस गवर्नमेंट की बात हो रही है, इंडियन गवर्नमेंट की बात हो रही है और इंडियन स्कूल की बात हो रही है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इसमें कहा गया in American secularism there is. अब अमेरिका की सेक्युलरिज्म में क्या है, जैसे भारत में स्ट्रिक्ट सेपरेशन नहीं है रिलीजन और स्टेट का, लेकिन अमेरिका में अगर आप देखेंगे तो स्ट्रिक्ट सेपरेशन है, मतलब रिलीजन और स्टेट बिल्कुल स्ट्रिक्टली अलग हैं बिल्कुल एक दूसरे से, ठीक है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन इसलिए सही है। नेक्स्ट में आते हैं व्हाट डज द टर्म, आप वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस देखेंगे, भी अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टीन ही होंगे। What does the term secularism refer to, secularism का मतलब क्या है, तो separation of power of religion from the power of state, मतलब रिलीजन की जो पावर है, जो रिलीजन है उसको स्टेट से क्या करके रखना, अलग करके रखना, ठीक है। मतलब कोई भी स्टेट जो है वो रिलीजन में दखलंदाजी नहीं करेगा या रिलीजन जो है वो स्टेट में दखलंदाजी नहीं करेगा। स्टेट का मतलब एक तरीके से सरकार है, गवर्नमेंट है। Name two festivals in India that are celebrated by both Hindus and Sikh. तो हिंदू और सिख दोनों जो फेस्टिवल्स मनाते हैं, जैसे लोहड़ी हो गया, ये भी हिंदूज और सिख दोनों मनाते हैं, और दीपावली भी जो है वो हिंदूज भी मनाते हैं और सिख भी मनाते हैं। तो यहाँ पर ये ऑप्शन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। थर्ड पे आते हैं, थर्ड क्वेश्चन कह रहा है what happened in Jewish state of Israel. अब देखिए क्या हुआ था ज्यूइश स्टेट में, ठीक है, ज्यूइश मतलब जो इसराइल में ज्यूइश है, वो ज्यूइश जो स्टेट है वहाँ पर आपको पता है ज्यूइश जो होंगे मेजॉरिटी में होंगे क्योंकि ज्यूइश स्टेट है। तो माइनॉरिटी में कौन थे? तो माइनॉरिटी में मुस्लिम्स और क्रिश्चियन थे। अब इनको बहुत बैडली इनको ट्रीट किया जा रहा था, ठीक है। तो ये एक मतलब एक कंडीशन बनाई थी गई थी किसकी, मुस्लिम्स और क्रिश्चियन की, कहाँ पर, इसराइल में, ठीक है, ज्यूइश स्टेट में। नेक्स्ट में कहा गया है फोर्थ में, how are non Muslims treated in Saudi Arab. अभी हमने आपको बताया सऊदी अरब में बहुत मतलब इनको फ्रीडम नहीं है, ठीक है, और इसमें चर्च नहीं बना सकते, टेम्पल्स नहीं बना सकते, पब्लिक प्लेस में गैदर नहीं हो सकते हैं, प्रेयर नहीं कर सकते पब्लिक प्लेस में। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर क्या है, मना है, और मेनली किसके लिए, नॉन मुस्लिम्स के लिए, मुस्लिम्स कर सकते हैं। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया what do you mean by freedom to interpret. अब फ्रीडम टू इंटरप्रेट का मतलब क्या है ये यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है इंडिविजुअल की लिबर्टी, लिबर्टी का मतलब होता है फ्रीडम, ठीक है। तो ये एक इंडिविजुअल का क्या है, फ्रीडम है, और किस चीज़ का फ्रीडम है, to develop his own understanding and meaning of religion that one practices. मतलब कोई अगर किसी भी रिलीजन को प्रैक्टिस कर रहा है तो क्यों प्रैक्टिस कर रहा है, उसके बारे में जानने की जो इच्छा है वो अपने हिसाब से कैसे भी उसको इंटरप्रेट करना चाहे वो इंटरप्रेट कर सकता है, ठीक है। तो अगर कोई बोलता है कि भगवान राम एग्जिस्ट करते हैं, कोई कहता है नहीं एग्जिस्ट करते हैं, तो दोनों की अपनी अपनी राय है, वो उसको रख सकते हैं। तो इसी को कहते हैं फ्रीडम टू इंटरप्रेट। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया how is Indian secularism different from that of American secularism, कैसे अलग है। तो अभी हमने आपको बताया था अमेरिका में क्या है, स्ट्रिक्ट सेपरेशन है, रिलीजन और स्टेट का स्ट्रिक्ट सेपरेशन है, मतलब बिल्कुल स्ट्रिक्टली अलग किए गए हैं दोनों, रिलीजन और स्टेट बिल्कुल एक दूसरे में इंटरफेरेंस नहीं कर सकते, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है, थोड़ा बहुत इंटरफेरेंस होता है, ठीक है, according to Indian constitution. Next में आते हैं what is meant by principled distance. अब प्रिंसिपल्ड डिस्टेंस का मतलब क्या है यहाँ पर बताना है। तो देखिए प्रिंसिपल डिस्टेंस का मतलब ये है कि जो स्टेट है वो किसी भी रिलीजन के कोई भी मामले में इंटरफेयर कर सकता है, लेकिन कैसे कर सकता है, on the basis of ideals that is laid out in the constitution. मतलब जो चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी है उसके हिसाब से अगर मान लीजिए कोई भी रिलीजन ऐसा काम कर रहा है जो इसके खिलाफ है कॉन्स्टिट्यूशन के, तब स्टेट कहीं ना कहीं उसमें इंटरफेरेंस कर सकता है। तो यहाँ पर ये बात आपको समझनी जरूरी है। नेक्स्ट में आते हैं what do you mean by coercion. तो कोएर्शन का मतलब क्या होता है, किसी भी इंसान को फोर्स करना to do something against his her will. तो मतलब उसकी जो भी विल है, जो भी उसकी इच्छा है, उसके अगेंस्ट कोई काम कराना, इसी को क्या कहते हैं, कोएर्शन कहा जाता है। What can can not government school celebrate, मतलब क्यों नहीं सेलिब्रेट कर सकते रिलीजियस फेस्टिवल्स को गवर्नमेंट स्कूल में, ये आपको यहाँ पर बताना है, क्योंकि अभी हमने आपको बताया था किसी भी रिलीजन को सरकारी स्कूल प्रमोट नहीं कर सकते हैं। कहाँ के सरकारी स्कूल, इंडिया के सरकारी स्कूल, क्योंकि हम लोग क्या हैं, हम लोग सेक्युलर हैं, ठीक है, किसी भी रिलीजन को हम लोग प्रमोट नहीं करते हैं, हम लोग सेक्युलर कंट्री हैं। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ में देखिए कहा गया name the country and the political leader during whose rule large number of Jews were persecuted. तो बहुत सारे ज्यूज मारे गए थे, किसके रूल में ऐसा हुआ था, तो हिटलर के रूल में हुआ था। कहाँ पर हुआ था, जर्मनी में हुआ था, याद रखिएगा जर्मनी में, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में कहा गया what is the position of minorities in Israel. अब इसराइल में जो माइनॉरिटीज है, माइनॉरिटीज में कौन कौन है, तो मेनली मुस्लिम्स हैं।
और कौन है? क्रिश्चियंस हैं, ठीक है। ये दो मेन माइनॉरिटी में है इसराइल में। तो इनकी कंडीशन कैसी है? बहुत ही पुअर कंडीशन है। या ये कह सकते हैं जर्मनी में जो कंडीशन ज्यूज़ की है या जो कंडीशन ज्यूज़ की थी वो इसराइल में किसकी कंडीशन है? मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस की है। बहुत अनट्री-, बहुत अनफेयरली ट्रीट किया जाता है, इनको याद रखिएगा। भारत एक ऐसा कंट्री है जहां पर हर रिलीजन को, हर कास्ट को एक ही तरीके से ट्रीट किया है। जो निम्न तबके के लोग हैं, जो डिप्रेस्ड क्लासेस हैं, उनके लिए बाकायदा प्रॉपर रिजर्वेशंस भी हैं कि वो ऊपर उठ सकें, ठीक है। ये चीज़ और किसी कंट्री में नहीं है। नेक्स्ट में आते हैं, what is discrimination. Discrimination क्या होता है? तो जब किसी भी पर्सन को या किसी भी इंसान को अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है on the basis of religion, sex या कास्ट, ठीक है। या जैसे मान लीजिए आपसे कहा जाए कि कोई अलग रिलीजन का है तो उसको अलग तरीके से ट्रीट करें, अलग कास्ट का है तो उसको कम ट्रीट किया जाए, बड़े कास्ट का है तो उसको अच्छे से ट्रीट किया जाए, तो ये सब चीज़ें जो होती हैं इसी को डिस्क्रिमिनेशन किया था। पहले भारत में ये चीज़ थी, ठीक है, बहुत पहले की बात अगर करें, 100-200 साल पहले की बात करें, तब ये सब चीज़ें थी, लेकिन अब ये सब चीज़ें पूरी तरीके से समाप्त हो चुकी हैं। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर 13 में कहा गया can Indian state intervene in religious affairs. तो क्या इंडियन स्टेट जो है वो रिलीजियस अफेयर में इंटरवीन कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं, जब उनको ऐसा लगे कि कोई भी रिलीजियस अफेयर कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ कोई काम कर रहा है या इंडिया की इंटीग्रिटी के खिलाफ कोई काम कर रहा है, तो ये जरूर उसमें इंटरफेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट में आते हैं name 3 former French colonies. तो फ्रेंच कॉलोनीज की अगर बात करें कौन-कौन सी हैं? अल्जीरिया, टूनिशिया, मोरक्को और भी बहुत सारी हैं, आप लोग इसको सर्च कर सकते हैं, ठीक है। ये कंट्रीज हैं इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट में कहा गया give examples of one secular state and one non secular state. तो सेक्युलर स्टेट अभी हमने आपको बताया, जैसे इंडिया है, इंडिया सेक्युलर है, अमेरिका है, ठीक है, या यूएसए कहें, ये भी सेक्युलर है। नॉन सेक्युलर में क्या हो जाएगा, जैसे पाकिस्तान है, नॉन सेक्युलर है, सऊदी अरब है, नॉन सेक्युलर है, यूएई है, इसराइल है, सब नॉन सेक्युलर है, ठीक है। इसमें सेक्युलरिज्म यहाँ पर नहीं है, ठीक है। आज का हमारा आखिरी सवाल है, इसके बाद एक और है, दो सवाल बचे हैं, इसमें देख लेते हैं। कहा गया है when did France pass a law banning students from wearing any conspicuous religious और पॉलिटिकल साइंस और सिंबल। तो देखिए फ्रांस ने एक लॉ पास किया, और क्या लॉ पास किया कि कोई भी बच्चा अगर पढ़ने आ रहा है किसी स्कूल में या यूनिवर्सिटी में, तो वो किसी भी रिलीजियस या पॉलिटिकल साइन को पहन नहीं सकता। जैसे आपको पता होगा कई लोग बुर्का पहनते हैं, मुस्लिम्स में है, ठीक है, हिंदूज में अगर आप देखेंगे तो टर्बन पहनते हैं, सिख जो होते हैं टर्बन पहनते हैं, ठीक है, हिंदूज में भगवा कलर का कोई कपड़ा या उस पर राम लिखा हुआ है, ऐसी चीज़ें जो पहनते हैं, ये सारी चीज़ें मना करी। किसने? फ्रांस की गवर्नमेंट ने मना करी। कब? फरवरी 2004 में, ठीक है। और मेनली उसका पर्पज़ यही है कि वो किसी भी रिलीजन को प्रमोट नहीं करना चाह रहे हैं। नेक्स्ट में आते हैं किस क्वेश्चन नंबर एटीन्थ में देखते हैं। एटीन्थ में कहा गया Which type of state give you religious freedom, तो कैसा स्टेट होगा तब वो रिलीजियस फ्रीडम हम लोग को देगा। तो अगर सेक्युलर स्टेट है, ठीक है, सेक्युलर स्टेट है, जैसे इंडिया है, तो इंडिया हम लोग को रिलीजियस फ्रीडम देता है। हर एक रिलीजन को पूरी फ्रीडम है कि वो अपने रिलीजन को क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी अगर भारत में है, इंडिया में कोई भी इंसान है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, बुद्धिस्ट हो, ठीक है, जैन हो या कोई भी हो, तो वो अपने रिलीजन को जिस तरीके से चाहे वो प्रैक्टिस कर सकता है। बस कोई भी चीज़ against the integrity of country नहीं होनी चाहिए, मतलब भारत की इंटीग्रिटी को वो हानि ना पहुंचाए, ऐसा कुछ भी ये लोग ना करें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें केवल और केवल भारत में है, इसीलिए कहा जाता है कि भारत एक ऐसा देश है जहाँ पर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत अलग-अलग तरीके के लोग हैं, फिर भी यहाँ पर क्या है, यूनिटी है। और यूनिटी कौन बनाता है, तो हमारा संविधान बनाता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाता है। तो ये हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो था जो हम लोग आपके सामने लेके आए। इसके अलावा और भी कई सारे एमसीक्यूज़ हैं, कई क्वेश्चंस हैं जो playlist में लगा दिए गए हैं, आप लोग जाके देख सकते हैं। और अगर आप लोग playlist के जितने भी वीडियोज़ हैं उनकी अगर PDF चाहते हैं तो PDF के लिए जो नंबर है उस पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। कुछ ही पैसों में आपको PDF प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।